मैं तो ना अमने हस्बेंट से सारी बाते बिना पूछे ही शेयर कर देती हूं सुब्य से लेके रात तक क्या हुआ किसे बात हुआ कौन आया कौन गया लेकिन वो मुझसे अपनी हर बार शेयर नहीं करते और तो और अगर कोई प्रॉब्लम भी होती है तो भी वो मेरे साथ डि अगर तो आपके हस्मेंंड आपके साथ अपने दिल की हर बात शेयर करना शुरू करदे और आपके साथ बात करने से कत्रा आएंगे नहीं वीडियो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वेल पर क्लिक जरूर कर देना मैं हूँ डॉक्तर शिखा और मैं इस जिसकी अपने husband से एक complaint है कि वो जादा बात नहीं करते, जितनी बात आप करते हूं उतनी नहीं करते, बिना पुछे कुछ नहीं बताते Mostly जो females है, mostly wives की ये problem होती है इसका reason ये है कि जो males होते हैं उनका biological nature ही ऐसा होता है कि वो थोड़ा कम वोलते हैं वो थोड़ा सा कम share करते है अपनी feelings को भी, अपनी बातों को भी तो इसलिए हमको इस चीज को personally नहीं लेना कि भी मेरे में कोई problem है मेरे प्यार में कोई कमी है या वो मुझसे प्यार नहीं करते हैं इसलिए discuss नहीं करें हमको इस चीज को accept करना है कि वो हमसे अलग है जिस तरीके से हम चाहते हैं कि वो सारी बाते share करें उस तरीके से बात share करने का उनका nature नहीं है जब हम इस बात को accept कर लेंगे कि उनका nature ही ऐसा है कम बोलने का क्योंकि हम नहीं इस बात को accept नहीं कर पाते हैं कि लोगों का nature different different होते है तो हमको accept करना है कि उनका nature हमसे अलग है फिर हमको क्या करना है कि उनकी personality को study करना है कि उनकी अपनी क्या qualities हैं जैसे कि आप share करते हो उसके लावा वो उनकी क्या quality है हमने उनकी उपर focus करना शुरू करना है और इस बात को अपनी mind से निकाल देना है और इस चीज़ को ही समझना है कि उनका nature ऐसा है इसलिए वो कम बात करते है और उनके उस nature के लिए हमको उने क्रिटिसाइज करना बंद कर देना है next हमको इस बात का ध्यान रखना है कि जो males होते हैं और especially जो लोग कम बात करते हैं उनको अपने mind में सारे thoughts को process करने के लिए थोड़ा सा time लगता है साथी साथ क्या है कि males की उपर, husbands की उपर ये बहुत pressure रहता है बचपन से ही कि हमें strong male रहना है, हमें strong बनना है तो उस चकर में भी वो हर बार share नहीं करते हैं अपने अंदर ही अंदर रखते हैं उन feelings को, emotions को, problems को और खुद ही उनके solutions तूटने के कोशिश करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि अगर वो ये सारी बाते किसी से share कर देंगे वो एक weak personality होने का sign होगा तो इसलिए हमको उनको थोड़ा सा time देना है जब हमें लग रहा हो वो किसी problem में है वो हमारे से discuss नहीं कर रहे हैं बात को तो हमको एकदम से जाके उनके उपर questions की बहचार नहीं कर देनी है एक के बाद एक के बाद एक जब हम उनको space देंगे थोड़ा सा जिससे के उनको यह लगे कि आप उनकी life में unnecessary interfere करना चाहरे हो या फिर आप किसी भी तरह की questioning करने लग जाओ गा interrogation तो उनको लगेगा कि जैसे आप उनकी उपर CIG लगे हो उनसे पुछते चले चाहरे हो तो आपको उनसे बहुत ज़्यादा questions उनसे related पूछने की जगे न अपने related बाते करने शुरू कर दो अपने related questions पूछने शुरू कर दो open ended ऐसे questions नहीं हाँ या ना में जवाब हो जिनका ऐसे questions जिनके जवाब में न उनको थोड़ा सा ज़ादा बोलना पड़े वो एक बड़ बोलने वाले mode में आ जाएं जैसे कि आप उनसे पूछ सकते हो कि मुझे थोड़ा सा अचकल ऐसा low feel हो रहा है आपको क्या लगता है कि मैं क्या कर सकती हूँ ज़ादा अच्छा feel करने के लिए आपको क्या लगता है कि मैं गरके कामों को ज़ाद अच्छे से कैसे manage करो या फिर में को professional life में कोई issue problem अगर हम face करे है तो वो हम उनके साथ discuss करें इस तरीके से कि हम उनकी advice लेना चाह रहे हैं हम चाह रहे हैं कि वो हमें संझाएं वो हमें बताएं क्योंकि जो mails का nature होता है वो यह होता है कि वो solutions प्रवाइट करना चाहते हैं वो solution लेना नहीं चाहते किसी से तो जब आप उनसे solutions लोगें उनसे advice लोगें और धीरे धीरे ये भी दिखाओगे कि जो आप उनसे advice लेते हों वो आप मानते भी हो तो आपसे और ज़्यादा बात करने में इंट्रेस्टेड रहेंगे नेक्स यह है कि जिन topics में आपके husband को interest है आप वो वाले topics के बारे भी थोड़ी सी knowledge gain करना शुरू करदो उस से related बाते करो उनसे क्योंकि mostly क्यों होता है husbands and wives के जो interest होते हैं वो अलग-अलग होते हैं husbands के है कि कई बार वो आते में अपनी तरफ से बात करना कुछ बात करनी भी शुरू करते हैं तो वाइस आगे किसे कह देती है यह मुझे इन बातों में को interest निया मुझसे यह बाते मत करो यह बाते न अपने friends के साथ करा करो अपने office में करा करो अब जब उनको एक बात के लिए मना हो जाता है तो फिर वो आगे से और बाते करना बिल्कुल बंद कर देती है तो इसलिए हमको उनके topics जो हैं interest के उसमें थोड़ा सा interest लेना शुरू करना है खुद से जब उनके interest के topics से related बाते करनी शुरू करेंगे तो उनको भी interest आने लग जागा हमारे साथ बात करने में और फिर हमसे वो जादा से जादा बात करेंगे next हमको ना good listener बना है क्योंकि हमारा मन क्या करता है कि जैसी husband मिलते है हमें लगता है कि हमें बाते करनी है इतनी बाते करनी है पता नहीं कहां कहां से हम वो बाते आदाते है और हर छोटी से छोटी बात भी हम उनको बताते है चिडिया अगर बाहरा कर बैट गी थी हम वो भी बताएंगे कि पता है आज एक चिडिया बाहरा कर बैट गी थी है इसका phone आए ता बाहर क्या होगा ता सारी बाते हम करते हैं लेकिन हम उनकी बाते सुनते नहीं है ध्यान से तो हमको उन्हें बोलने का मौका देना है और जाहे वो एक word भी बोले ना तो हमको उसी टाइम बिल्कुल चुप होके अपना phone तो हमें side भी रख देना है बिरकुल शुप होके, eye contact करके, smile के साथ बहुत ज्यान से उनकी बात को सुनना है तो उनको लगे कि ये मेरी बात भी सुनती है मुझे भी बुलने का मौका मिलता है, मेरी बात को भी importance दी जाती है तो जब उनको ये लगेगा कि मेरी बात भी सुनी जाती है तो फिर वो और जादा से जादा आपके साथ बात करनी शुरू करेंगे नेक्स्ट ही है कि ना husband के साथ जब या बात करो ना तो कभी भी उसको किसी problem के साथ शुरू मत करो mostly क्या होता है कि जैसी husband हमें मिलते हैं अगर कुछ दिनों के बाद मिल रहे हैं या फिर हमें सारे दिन के बाद भी मिल रहे हैं हम अपने अपने office गए थे शाम का मिल रहे हैं तो हम क्या करते हैं कि जितना भी दिन की problems challenges हमने face कि इतना वो सारी बाते negative जो हमारे साथ हुई थी वो हम सारी share करना शुरू कर देते हैं कि हमें लगता है कि हम जल्दी से जल्दी उनसे बात करेंगे और हमारे मन का जो बोज है वो हलका हो जाएगा अब उससे क्या होता है कि हमारे मन का बोज तो हलका हो गया लेकिन हमने क्या कि जो husband का mind है उसको तो negativity से भर दिया ना कुछ भी पॉजिटिव जब हम बात करें उसकी बात हम धीरे से रिलाक्स होने के बात फिर हम बात शेयर कर सकते हैं कि हमने क्या प्रॉब्लम्स को या क्या चालेंजिस को फेस किया या क्या एक्सपिरेंस ऐसा हुआ जो कि नेगेटिव लगा आपको आज के दिन में तो को चोटी छोटी से बाते हैं iç हमी खुद भी सॉले कर सकती है, हम सॉल्व कर भी लेते हैं अमें जाहिए भी सॉडिशन चही मोथ था पहले हम कुछ चेक कर लें कि क्या हम उस problem को कुछ solve कर सकते हैं, जब हम ये बताएंगे ना कि हमने इस problem को इस challenge को इस तरीके से solve किया, वो सुनने में जो आपके husband है, वो जादा interested होंगे Next ना, ये vibes की habit हो जाती है कि वो ना हर किसी के सामने अपने husband इनको criticize करते चले जाते हैं जिनके husband बहुत जादा busy रहते हैं या पर जिनके husband कम बूलते हैं या जिनके husband romantic नहीं है तो वो हर किसी के सामने, जब भी किसी gathering में होती है family, friends तो बोलते हैं कि ये बिल्कुल romantic नहीं है ये तो बिल्कुल मुझसे प्यार नहीं करते हैं इनको तो बात ही नहीं करनी आती है ये तो time ही नहीं देते हैं सारा दिन अपने काम में busy रहते हैं इनको तो अपने friends से ही मतलब है अब हो सकता है ये सारी बाते सच हो लेकिन ये right person कौन है discuss करने के लिए वो है आपके husband अगर आप किसी gathering में बहुत सारी लोगों के सामने अपने husband को criticize करते चले जाओगे न तो इससे क्या होगा कि husband के mind में आपकी image negative होती जाएगी क्यों? क्यों कि आपने उनका मजाग बनाया सब friends के बीच में अब आपको तो ये लगेगा कि मैं तो मजाग कर रही थी लेकिन मजाग करने और मजाग उड़ाने में difference होता है मजाग उड़ाया जाता है जब किसी particular person के nature के उपर हम attack करते हैं उसकी personality जो है मतलब लोग उसके उपर हस रहे हैं ना और वैसे भी ऐसा तो है ने कि हमारे husband के अंदर कम ये और हम तो बिलकूल perfect है क्योंकि कोई भी person ऐसा नहीं है जो बिलकूल perfect और इसके अंदर imperfections ना हमारे अंदर भी imperfections हैं ना तो हमें भी अच्छा ने लगेगा ऐगर कोई कोल कर सबके सामने हमारी imperfections को बताता रहे और अगर कोई बता रहा है तो वो गलत कर रहा है हमने उसको इस चीज को लेकि compete नहीं करना है बलकि example set करना है कि जिस तरीके से मैं तुम्हारी अच्छाई कर रही हूं सबके सामने उसी तरीके से तुम्हारी भी responsibility है कि तुम मेरी कम्यों को दूसरों के सामने ना लेकर आओ तो अगर हम अपने हस्बंड को criticize करना बंद कर देते हैं सबके सामने उस बात को लेकर और हम इसी चीज के लिए उनको प्रेस करेंगे यह मुझ से बात करते हैं इनका नीचर थोड़ा कम बोलने का है हम positive तरीके से भी उस बात को बोल सकते हैं जरूरी नहीं है कि जूटी तारीफ है हमें करनी है तो कि criticize नहीं करना है कि husband को बुरा फील हो इससे भी दीरे दीरे वो आपके साथ और ज़ादा बात करने लगेंगे next हम इस बात का धियान रखना है कि जो husband's का nature होता है mostly ना वो उनको एक space चाहिए होता है free space चाहिए होता है जहां पर कि वो खुल कर बात कर सके बिना किसी distraction के तो अगर आप expect करो कि आपके husband family के बीच में, friends के बीच में, सब के बीच में आपके साथ खुल कर बात करें जैसे कोई और कर रहा है दिन में चाहिए 5-10 मिनिट कुछ ऐसे निकालो जब आप one-on-one एक दूसरे से इससे बात करोगे उसके लिए आप night walk पे निकल के चले जाओ evening walk पे चले जाओ, 10 मिनिट ऐसा निकालो morning tea का, जब सब सो रहे हूँ शान्त हो, तो जितना distraction-free environment होगा उतना ज़्यादा possibility होती है उतने ज़्यादा chances होते हैं कि आपके husband open up हो सकेंगे अपनी बातों को आपके साथ share करेंगे अब ऐसे जब भी आपके husband आपके साथ बात करें तो आपको उनको appreciate ज़रूर करने है कि आपने मेरे साथ ये बात की मुझे बहुत अच्छा लगा और उनको day by day ये भी remind भी कराते रहने कि आप जब मुझे बात करते हो ना मुझे बहुत अच्छा लगता है और खोश रोकर बोरने हमने जितना हम positive way में इस बात को करेंगे appreciative way में करेंगे उतना वो भी कोशिश करेंगे आपसे ज़ादा से ज़ादा बात करने की हमेशे अगर आप complain and blame करते रहोगे ना उनको कि आप मुझे से बात नहीं करते है उतना ही उनका वही negative rate जो है वो और strong होता चला जाएगा क्योंकि हम जो सोचते हैं जो हम बोलते हैं जो और पर repeat करते हैं वही चीज हमारी और जादा manifest होती जाती है वही चीज और जादा बढ़ती चली जाती है हम अगर थोड़ी सी भी बात करें दिन में hello भी कह रहे हैं उसके लिए उनको thanks बोल दे, appreciate कर दे कि आपने मुझे hello बोला कुछ से आपने मुझे बहुत अच्छा लगा धीरे धीरे वह चीजें मल्टिप्लाई होती चली जाएंगी I wish कें सारे टिप्स को फॉलो करने के बाद आपके हस्बंड आपके साथ इतनी साधा बाते करें कि आपको उनको खुद को कहना पड़े कि थोड़ी देर के लिए चुप हो जाओ मुझे कुछ काम भी करना या पि प्लीज चुप हो जाओ मेरी भी बात सुन लो इसी तरह अगर कोई और प्रॉब्लम आफ लाइफ में फेस्ट कर रहे हो